जार्खान विधान सभा के तेश्में अस्थापना दिवस्प आज हम बना रहे हैं आज इस सुब आशर पर तेश्में अस्थापना दिवस्प को उत्साव अधग बनाने के लिए हमारे साथ मंच पर उपस्थित है राज के राजपाल सीपी राधा कृष्णुजी जार्खन विधान सभा अध्यक्ष आधर्णिये रविंद्रनात महतोजी संसेदेकार मंत्री आलमगीर आलम साहब और मंच पर उपस्थित नेता पर्तिपक्ष अमर बावरी जी विशेश रूप से उपस्थित आज किस अस्तापना दिवस में चूने गए उत्कृष्ट विधायक राम चंद्र सिंग्जी उपस्थित सचीव महोदर सभा सचीवाले के यहाँ उपस्थित मंत्री गण, विधायक गण, पूर विधायक गण के सभी क्रमचारी गण, पत्रकार मित्रों, आज की इस सुब उसर पर आप सब लोग को धेर सारी सुब काम ना हैं और आगे भी हम अस्थाफना दिवस मनाते रहें आप सब को मेरी और से जोहार है मैं आज कुछ विशेस भासन देने के पक्ष में नहीं हूँ, मूर में भी नहीं हूँ लेकिन बस थोड़ा सा यही कहना चाहूँगा कि यह राज का सबसे बड़ा पंचायत है मंदीर, मस्जीद, गुरुद्वारा से उपर यह महा पंचायत है जाती, धरम, वर्ग और पूरे जारखन के लिए श्रम आम जन ही नहीं बलकि इस राज के जल, जंगल, जमीन यहां के जिव, जन्तू के लिए भी यह महा पंचायत है यहां पर कार्योजिना सिर्फ आम जनों के लिए ही नहीं उनके बारे में जो चर्चाय होती है और नीतियां बनती है यहां से भी कई बिधेक पारीत के जाते हैं उसमें आम लोगों के साथ साथ राज के जिव, जन्तूओं के लिए भी बिचार भी मरस होता है तो इससे हम अंदाया लगा सकते हैं कि बिधान सभा, लोक सभा, राज सभाओं की महत्त्त क्या है निस्षित्रूप से आज जो भी यहां पहुंचते हैं हजारों लाखों लोग मिलकर अपना एक परतिनितिद इन जगहों पर भीजते हैं काफी आसा उमीद के साथ यहां तक कि आपको ऐसे दिर्णे भी यहां से करने पड़ते हैं ऐसे विचारों को भी रखना पड़ता है जिनकी आवाजें जो ना बोल सकते हूं ना आपके साथ रहते हूं उनकी भी आपको आवाज बननी पड़ती है और सही तरीके से इस महापंचायत में पंचायती हो इसी के लिए एक सकता पक्ष होता है एक बिपक्ष होता है हर पहलू के दो हिस्से जरूर होते हैं एक हाँ ना दोनों होते हैं नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं आज हमें हर हाल में इस लोकतंत्र के इस महापंचायत को तूटने से ढहने से इसको नुकसान पहुंचाने से बचाना होगा समय अवधी के साथ बहुत सारी चीजों में बदलाव होती है मुझे नहीं लगता कोई चीज में बदलाव नहीं होता हो हर चीज में बदलाव होता है चाहे वो जीविद हो चाहे वो निर्जीव हो सभी चीजों में बदलाव होती है कुछ बदलाव अच्छे होते हैं कुछ बदलाव बुरे भी होते हैं तो मेरा ये मानना है ये भारत देश दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र है आज इस लोगतंत्र का लोग लोहा मानता है हमारे पुर्वजों ने हमारे चाहे महत्मा गांधी जी हो जोहाला नेहरो जी हो उस समय के लोगतंत्र और आज की लोगतंत्र को अगर हम देखें तो बहुत सारे बदलाव हुए है और उस बदलाव में हम लोगों ने क्या पाया क्या खोया उन सभी चीजों को लेते हुए हम आज देश कजादी के 75 साल और हमारी इस राज को अलग हुए तेश्वे साल में चल रहे हैं और लोगतंत्र का असल परिभासा जो निकलता है वो बिधाई की कारिय से ही निकलता है कि जन परिथिनीदी के द्वारा इस महा पंचायत में कैसे पंचायती की जाती है इसलिए हमें बेहत गंभीरता के साथ मान सम्मान के साथ आज ऐसे संस्थानों के परती अपनी समिदनाएं और अपनी कर्तवियों का निर्वान हमें करने क्या हो शकता है एक हाथ से कभी ताली नहीं बचता बिना आग का धुवा भी निकलता तो इसलिए इस महापंचायत में विधायकों की बहुत अहम भूमिका होती है हमारे इस विधायक कार के और राज के सर्वा हमारे राज के गवर्नर्स आप हैं राजपाल महोदय है आज सरकार के हर निर्ने पर इनका मोहर लगता है तत्पश्यात तत्पश्यात के ही सविप सम्मानित सदस्थ हैं विधायका के कारिपालिका के लोग हैं पत्रकार हैं और हमारे बीच में हमारे इस महापंचायत में आख के पंचायतों की आखरी मोहर लगाने वाले राजपाल महोदय भी उपस्तित है ताकि हम हम इस महापंचायत के इस सुभावसर पर मिल जूल कर इस दिवस को मनाएं और लोगतंत्र की जो जड़े हैं उसको और मजबूत करें बावा भीम राव अंबितकर जी के समिधान जिसको लेकर आज तक हम यहां आए हैं उसे और आगे मजबूती के साथ ले चाहसे हैं इनी बातों के साथ आप सब को बहुत बहुत सुभकाबना है पुना मेरी और से धेर सारी बधाई जितने लोग पुरुषकारत हुए हैं उन सब लोगों को जोहार है कर दोंगी बातों के जाए हैं तक हम आए हैं जया हैं आए हैं आए हैं Ludovic कि वर्ण भी बातों के आए हैं बातों कि वर्णिद में आए हैं झाल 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 झाल